श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संत सेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन, दीपक लय कुएँ पड़े। समवेत समादरणीय सज्जन वृंद, आदरणीय माताओं तथा भक्तिमती बहनों, प्रत्येक व्यक्ति कुछ न कुछ काम करता रहता है। हम किसी व्यक्ति को चुपचाप बैठे हुए देखते हैं, वह तन से भले ही बैठा हुआ है पर उसका मन बैठा नहीं रहता। कितने व्यक्ति मुंह से नहीं बोलते, मौन धारण किए हुए रहते हैं, पर कागज पर लिखकर अपने मन के भाव को बतलाते हैं। कुछ लोग लिखते भी नहीं, मात्र इशारे के द्वारा भावों को व्यक्त करते हैं। चाहे लिखकर व्यक्त करें अथवा इशारे से, मूल में मन काम करता है। यदि मन को चुप रख सकें तब हम निष्कामी बनेंगे। मन यदि चुप नहीं रहता तो शरीर नहीं चलने पर भी निष्कामी नहीं हो सकते। मन कुछ न कुछ करता है, सोचता रहता है, चाहे अच्छी बात सोचे या बुरी। जो बुरी बातें सोचते हैं वे सोचते सोचते एक न एक दिन बुरे कर्म में लिप्त हो जाते हैं। उसी तरह जो अच्छी अच्छी बातें सोचते हैं वे सोचते सोचते एक दिन शुभ कर्म में प्रवृत्त हो जाते हैं। हम लोग तीन तरह से काम करते हैं, मन, वचन और कर्म से। गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है, तुलसी यह तन खेत है, मन वच कर्म किसान, पाप पुण्य दो बीज हैं, बुए सो लुनय निदान। कृषक खेती करते हैं, वे पहले खेत को कोड़ते हैं, जोतते हैं, फिर बीज बोते हैं और उस पर चौकी देते हैं। आवश्यकता अनुसार निकोनी और पटवन करते हैं। फिर समय आने पर फल फूल होते हैं। किसान जितना बीज बोता है उससे कई गुना अधिक फसल काटकर घर लाता है। उसी तरह यह शरीर कर्म क्षेत्र है। हम जो कुछ भी अच्छे बुरे कर्म करते हैं तो कर्म का बीज बोते हैं। समय आने पर कई गुना शुभ या अशुभ फल प्राप्त करते हैं। अच्छे कर्मों का फल सुखप्रद होता है और बुरे कर्मों का दुखप्रद। कर भला होवे भला, करके भलाई देख ले, कर बुरा होवे बुरा, करके बुराई देख ले। कुछ लोग कहा करते हैं कि एक जमाना था जब अच्छे कर्म का फल अच्छा होता था और बुरे कर्म का फल बुरा, पर आज जो बुरे बुरे कर्म करते हैं वे सुखी देखे जाते हैं और जो अच्छे अच्छे कर्म करते हैं वे दुख में पड़े रहते हैं। बंगाल में एक कहावत भी है।
जेई करे पाप सेई सात छेलेर बाप, जेई करे पुन तार काया लागे घुन। लेकिन यह बात वास्तविक नहीं है। भगवान श्री कृष्ण ने यह स्पष्ट कहा है, कर्मण्यवाधिकारास्ते मा फलेषु कदाचन, अर्थात मैं तुम्हें कर्म करने का अधिकार देता हूँ, पर तुम्हारे कर्मों के अनुसार फल तुम्हें मैं दूंगा। मनुष्य को कर्म करने की छूट तो है ही, यदि फल लेने की छूट भी मिल जाए तो वे बुरे बुरे कर्मों में निरत रहेंगे और फल लेते समय अच्छे अच्छे फलों को चुनकर लेंगे। पुण्य फलक्ष फलमिच्छन्ति न पुण्यं नेच्छन्ति मानवाः, पाप फल न इच्छन्ति पापं कुर्वन्ति यत-, यत्नतः। लोग पुण्य फल तो लेना चाहते हैं पर पुण्य करना नहीं चाहते, पाप का फल लेना नहीं चाहते पर प्रयत्न पूर्वक पाप करते हैं। ऐसा भी नहीं कि लोग न जानते हों कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। यह जानते हुए भी कि पाप नहीं करना चाहिए, फिर भी लोग पाप करते हैं। जब पांडव बारह वर्ष वनवास और एक वर्ष अज्ञातवास काटकर वापस लौटे तो दुर्योधन से उन्होंने अपना राज्य मांगा। दुर्योधन देने को तैयार नहीं हुआ। भगवान श्री कृष्ण ने बहुत समझाया कि पूरा नहीं तो आधा राज्य ही दे दो, उसने नहीं माना। फिर भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि ये लोग पांच भाई हैं, कम से कम पांच गांव ही दे दो। दुर्योधन ने उत्तर दिया, शुचि अग्र न दातव्यं बिना युद्धेन केशवः, युद्ध के बिना मैं सुई की नोक के बराबर भी जमीन नहीं दूंगा। भगवान श्री कृष्ण ने समझाते हुए कहा, दुर्योधन जरा धर्म अधर्म पाप पुण्य का विचार भी करो। दुर्योधन ने कहा, जानामि धर्मं न च मे प्रवृत्तः प्रवृत्तिः, जानामि धर्म न च मे निवृत्तिः, केनापि के देवान हतस्थितेन यथा नियुक्तोस्मि तथा करोमि, करोमि। हे केशव, क्या मैं धर्म और अधर्म की बात नहीं जानता? मैं जानता हूँ कि धर्म क्या है, पर धर्म में मेरी प्रवृत्ति नहीं है। मैं जानता हूँ कि अधर्म क्या है, पर उस ओर से मेरी निवृत्ति नहीं है। कोई देवता मेरे अंदर बैठा हुआ है, वह जैसा कहता है मैं वैसा करता हूँ। सोचने की बात यह है कि यदि दुर्योधन अधर्म और पाप में प्रवृत्त हो रहा है तो उसके अंदर देवता बैठा हुआ है या दानव। संत कबीर साहब कहते हैं, मन जाने सब बात, जानी बूझी अवगुण करे, काहे की कुशलात लय दीपक कुएँ परे। मन जानता है कि बुरे कर्म का फल बुरा मिलेगा, फिर भी कर लेता है और पीछे पश्चाताप करता है। जो अनजाने में कोई गलती कर बैठता है तो उसकी बात कुछ और है, पर जो जानकर गलतियाँ करता है उसका फल तो उसे भोगना ही पड़ेगा। महाभारत का युद्ध जब समाप्त हो गया तब अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे केशव, युद्ध में हमने बहुत हत्याएं की, हमसे बहुत तरह के पाप हुए। मेरी इच्छा है कि गंगा स्नान करके करने के लिए चला जाए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, अवश्य चलो, चलते हैं। दोनों रथ पर सवार होकर गंगा स्नान के लिए चले। रास्ते में एक जंगल दिखाई पड़ा। श्री कृष्ण ने रथ रोकते हुए कहा, अर्जुन, इस जंगल में अनेक साधु महात्मा निवास करते हैं, मैं उनके दर्शन करके आता हूँ, तुम यहीं बैठो। अर्जुन रथ पर बैठा रहा और श्री कृष्ण वन भ्रमण के लिए निकले। इतने में एक कुत्ता गंगा की ओर जा रहा था और दूसरा गंगा के किनारे से वापस लौट रहा था। पहले ने दूसरे कुत्ते से पूछा, तेरा चेहरा तेरा चेहरा उदास है, भूखे हो क्या? क्या नदी किनारे कोई लाश नहीं मिली? दूसरे कुत्ते ने कहा, मिली क्यों नहीं, एक मोटी तगड़ी लाश मिली। पहले कुत्ते ने पूछा, फिर भूखे क्यों लौट गए? दूसरे ने उत्तर दिया, लाश को देखकर मैंने सोचा कि आज जी भरकर खाऊंगा। जैसे ही मैंने उसके मुंह की ओर से खाना चाहा कि जोरों की दुर्गंध निकली, मैं उधर से खा न सका। वह व्यक्ति जीवन भर बहुत झूठ बोला था, इसलिए उसके मुंह से दुर्गंध आ रही थी। मैंने कान की ओर से खाना चाहा, वहाँ से भी दुर्गंध आई। उसने अपने कानों से कभी सत्संग या हरि चर्चा नहीं सुनी थी। मैंने आँखों की ओर से खाना चाहा, पर वहाँ भी दुर्गंध। उसने साधु महात्माओं के दर्शन नहीं किए थे। फिर मैं उसके हाथ की ओर बढ़ा, पर हाथों से सेवा या दान पुण्य नहीं करने के कारण वहाँ भी दुर्गंध बसी थी। फिर मैं उसके पैर की ओर बढ़ा, पर वह पैरों से चलकर कभी साधु संतों के आश्रम गया नहीं, इसलिए वहाँ भी दुर्गंध थी। उसके अंग अंग से निकलने वाली दुर्गंध को जानकर मैंने सोचा कि पूर्व जन्म में मैंने कौन सा पाप किया था कि कुत्ते का शरीर मिला है और अब इस पापी का मांस खाऊंगा तो न जाने आगे क्या होगा। यही सोचकर मैं उसे बिना खाए लौट गया।
पहले कुत्ते ने कहा, भाई तुम ठीक कहते हो, क्या आदमी नहीं जानता कि दान पुण्य करना चाहिए, हरि चर्चा सुननी चाहिए, सत्य बोलना चाहिए? और की तो बात जाने दो, जानते हो रथ पर बैठा हुआ अर्जुन कहाँ जा रहा है? गंगा स्नान करके महाभारत के युद्ध में हुए पापों को धोने जा रहा है। क्या अर्जुन नहीं जानता है कि भगवान विष्णु के चरणों से गंगा निकलती है और भगवान श्री कृष्ण भगवान विष्णु के ही अवतार हैं? उनके चरणों को धोकर वह पी लेता, अपने शरीर पर छिड़क लेता, तो उन्हें गंगा स्नान की क्या आवश्यकता थी? अर्जुन पशु की भाषा जानता था। इन सारी बातों को सुनकर लज्जित हो गया। जैसे ही भगवान श्री कृष्ण आए, उसने कहा, केशव अब गंगा स्नान नहीं करना है, चलिए घर की ओर। भगवान बुद्ध ने कहा है, पाप करते समय लोगों को वह शहद की तरह मीठा लगता है, पर जब उसका फल मिलता है तो व्यक्ति आग में जलने की तरह छटपटाता है। कुरान के सूरे फातिहा में लिखा है, एक कयामत के दिन का मालिक मुझे सीधा रास्ता दिखला, वह रास्ता दिखला जिस पर तुम्हारी मेहर की दृष्टि हुई है, वह रास्ता नहीं दिखला जिस पर तुम्हारी क्रूर दृष्टि रही है। विचारणीय विषय यह है कि परमात्मा की मेहर की दृष्टि किस पर होती है और क्रूर दृष्टि किस पर होती है। जो बुरे बुरे कर्म करते हैं, गुनाह करते हैं, उस पर परमात्मा की क्रूर दृष्टि होती है और परमात्मा उसे दोजख नरक की आग में जलाता है। उसी तरह जो शुभ कर्मों को करते हैं उस पर परमात्मा की मेहर होती है, परमात्मा उसे बहिष्त स्वर्ग देते हैं जहाँ सुख ही सुख है। इन दोनों स्थानों से परे एक तीसरा स्थान है, नजात, मोक्ष, जो अंदर के सीधे रास्ते पर चलता है, अर्थात मराकवा ध्यान करता है, उसे नजात में भेजा जाता है। वहाँ पहुंचकर पुनः दुख में नहीं आना पड़ता है। ध्यान बिंदु उपनिषद में आया है, यदि शैल समंग पापंग विस्तीर्ण बहुयोजनम विद्यते ध्यान योगिन नान्यो भेदः कदाचन। अर्थात कई योजन तक फैला हुआ पहाड़ के समान यदि पाप हो तो वह ध्यान योग से नष्ट हो जाता है। इसके समान पापों का नष्ट करने वाला कभी कुछ नहीं हुआ है। इसका अर्थ यह नहीं कि पाप करते जाएं और ध्यान भी करते जाएं, पाप करता जाएगा। पाप करने वाले से ध्यान होगा ही नहीं। जिस ध्यान से पापों का नाश होता है वह कौन सा ध्यान है? आप लोगों ने पाठ में सुना, बीजाक्षरम परम बिंदु नादंग तस्योपरि स्थितम। हम लोग जो रेखा गणित में बिंदु पढ़ते हैं वह कल्पित है, यथार्थ नहीं। परिभाषा के अनुसार बिंदु वह है जिसमें स्थान हो, परिमाण नहीं हो। पर बाहर में जब हम बिंदु बनाते हैं तो उसमें कुछ न कुछ परिमाण हो ही जाता है, इसलिए वह कल्पित बिंदु है। जब तक असल नहीं होता है तब तक उसका नकल नहीं होता। तब वास्तविक बिंदु क्या है? रेखा गणित में यह भी पढ़ते हैं कि दो रेखाओं का मिलन एक बिंदु पर होता है। हमारी दोनों दृष्टि की धारें जब अंदर में मिलती हैं तब जो बिंदु उदित होता है वही असली बिंदु है। बाहर में कलम से जो बिंदु बनाते हैं उसका रंग कलम के अंदर भरी हुई स्याही के अनुरूप ही होता है। उसी तरह दृष्टि की धारें प्रकाशमयी हैं, इसलिए उनके मिलने से प्रकाशमय बिंदु उदित होता है। उपनिषद में लिखा है, तेजो बिंदु परम ध्यानंग। इस आंतरिक तेजोमय बिंदु का ध्यान ही परम ध्यान है। इससे आदि नाम प्रकट होता है और पापों का नाश होता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने भी कहा है, जब ही नाम प्रकट भया भयो पाप सब नाश, जैसे चिनगी आग की परी पुरानी घास। जिस तरह जल तरल होता है उसके ढड़क जाने में देर नहीं लगती, उसी तरह मन को पाप में गिरते देर नहीं लगती। जब तक हमारे मन में पाप की वृत्ति उठती है तब तक पाप का नाश नहीं हुआ है। पाप वृत्ति उठती है और उसे हम रोकते हैं तो समझना चाहिए कि पाप की जड़ है ही। संत चरणदास जी ने कहा है, जब से अनहद घोर सुनी, इंद्री थकित गलित मन हुआ, आशा सकल भुनी। आंतरिक अनहद नाद के ध्यान से इंद्रियां थक जाती हैं और मन गल जाता है। इंद्रियाणांग मनोनाथो, इंद्रियों का स्वामी मन है। जब मन ही गल जाए तो इंद्रियों को प्रेरित कौन करेगा? भगवान श्री राम ने हनुमान जी को उपदेश देते हुए कहा था, एक तत्व दृढ़ाभ्यास साध वन वन विजितंग मनः प्रक्षीण चित्त दर्पस्य निगृहीति हितेन्द्रिय द्विषः पद्दीन एव हेमन्ते क्षीयन्ते भोगवासनाः। अर्थात जब तक मन नहीं जीता गया हो तब तक एक तत्व के दृढ़ अभ्यास से चित्त एवं अहंकार को पूर्ण रूप से नष्ट करके इंद्रिय शत्रु को निग्रह करना, ऐसा होने से हेमंत काल के कमल सदृश भोग वासना का नाश हो जाएगा। हमारा मन ही बंधन में डालता है और मन ही मुक्ति दिलाता है। शुभ अशुभ दोनों कर्मों का बंधन होता है। इसलिए अशुभ कर्म करें ही नहीं और शुभ कर्म भी करें तो अनासक्त होकर तभी हम मुक्त हो सकते हैं। सत्संग समाप्त होने पर यदि किसी व्यक्ति का कोई सामान यहाँ छूट जाए और उसकी उस वस्तु में आसक्ति रहे तो वह लौटकर फिर यहीं आएगा। उसी तरह हम लोग शरीर छोड़कर यहाँ से जाएंगे। यदि हमारी आसक्ति मकान, दुकान में या नाती पोते में लगी रहेगी तो हम लोगों को लौटकर फिर यहीं आना होगा। लोभ लालच में पड़कर कर्म करने से उसका बंधन पड़ता जाता है। गुरु नानक देव जी का वचन है, भूलिउ मनु माया उरझाइउ, जो जो कर्म कियु लालच लगे, तिह तिह आपु बंधाइउ। संसार में अनासक्त होकर जीवन बिताना चाहिए और पाप कर्मों से बचते हुए नियमित रूप से ध्यान साधना करनी चाहिए। यही कुरान का सीधा रास्ता है जिस, जिससे जन्म मरण का चक्र छूटता है और परम सुख की प्राप्ति होती है। महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन नेपाल राज्य के पंद्रहवें अधिवेशन कैरोजा रंगोली में दिनांक बारह दो दो हजार ईस्वी को प्रातःकालीन सत्संग के सुअवसर पर हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।